CTET एग्जाम में कुछ अधिनियम पूछे जाते हैं पर्यावरण में। पर्यावरण जो पोर्शन आता है तीस नंबर का, उसमें CTET में जो तीस नंबर का पर्यावरण पोर्शन है उसके अंदर कुछ अधिनियम पूछे जाते हैं। तो उन अधिनियमों को हम कराने वाले हैं। जैसे वन जीव संरक्षण अधिनियम कब आया था? उन्नीस सौ बहत्तर। ये प्रश्न अनेकों बार पूछा जा चुका है कि वन जीव संरक्षण अधिनियम कब आया था। वन जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में आया था। कब? उन्नीस सौ बहत्तर में, नाइनटीन सेवन, नाइनटीन सेवेंटी टू में कौन सा आया था? वन जीव संरक्षण अधिनियम। इसके बाद सामाजिक वानिकी शब्द, सामाजिक वानिकी शब्द 1976 कृषि आयोग के द्वारा ये अधिनियम जारी किया गया था। सामाजिक वानिकी शब्द 1976 कृषि आयोग के द्वारा, कृषि आयोग के द्वारा इसे जारी किया गया था। वन संरक्षण अधिनियम 1980 में आया था। वन संरक्षण अधिनियम 1980 में इसलिए आया था कि पेड़ पौधों को यानी वन को लोग काटने लगे, तो सरकार ने सोचा कि वन घट जाएंगे तो काफ़ी प्रकृति को नुकसान होगा, जैसे बारिश नहीं होगी, बाढ़ भूस्खलन आने की समस्या है, तो इसलिए एक अधिनियम लाया वन संरक्षण अधिनियम। कब? 1980 में। वन संरक्षण अधिनियम 1980 में लाया, लाया गया। और इसके बाद फिर राष्ट्रीय वन नीति लाई गई 1988 में, 1988। उसके बाद राष्ट्रीय वन नीति 1988 में लाई गई। राष्ट्रीय वन नीति कब लाई गई? 1988 में। इसके बाद, इसके बाद पर्यावरण संरक्षण अधिनियम लाया गया। जो पर्यावरण को काफ़ी नुकसान पहुंचाते थे लोग, उनके लिए एक कानून बना जो अधिनियम लाया गया। कब? 1986 में। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब लाया गया? 1986 में। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में लाया गया। उसके बाद जो लोग जल को महत्व नहीं देते थे और जल का बर्बादी करते थे, उनके लिए एक अधिनियम लाया गया, जल संरक्षण अधिनियम। कौन सा? जल संरक्षण अधिनियम 1974।
कब लाया गया? जल संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी फोर। जल संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर। इसके बाद प्रदूषण, जो वायु प्रदूषण होने लगा, लोगों को सांस लेने में परेशानी आने लगी, इसके लिए वायु संरक्षण अधिनियम एक कानून लाया गया उन्नीस सौ इक्यासी में। उन्नीस सौ इक्यासी में वायु संरक्षण अधिनियम लाया गया उन्नीस सौ इक्यासी में। इसके बाद ध्वनि संरक्षण अधिनियम, कौन सा? ध्वनि संरक्षण अधिनियम, जो ज़्यादा तेज़ी से बजाए जाते हैं, जैसे साउंड डीजे पर रखे जाते हैं, ज़्यादा शोर किया जाता है, माइक वगैरह रखे जाते हैं, उनके लिए एक अधिनियम है ध्वनि संरक्षण अधिनियम। ये दो हज़ार, सन दो हज़ार में आया था ध्वनि संरक्षण अधिनियम। ध्वनि संरक्षण अधिनियम दो हज़ार में लाया गया। और राष्ट्रीय हरित अधिकरण एनजीटी कहते हैं इसे, राष्ट्रीय हरित अधिकरण जिसे एनजीटी कहते हैं, ये दो हज़ार दस में आया था। कब आया था? दो हज़ार दस में। राष्ट्रीय हरित अधिकरण एनजीटी दो हज़ार दस में। इसके बाद इसके बाद प्रथम बार बाघ गणना उन्नीस सौ बहत्तर में की गई। प्रथम बार बाघ गणना दो हज़ार कब? उन्नीस सौ बहत्तर में की गई थी। पहली बार बाघों की जनगणना कब की गई थी? उन्नीस सौ बहत्तर में। इसके बाद कस्तूरी मृग, कस्तूरी मृग एवं हंगुल परियोजना, कस्तूरी मृग एवं हंगुल परियोजना ये उन्नीस सौ सत्तर में लाई गई। कहाँ से? उत्तराखंड राज्य से। उत्तराखंड राज्य से, राज्य में एक उद्यान है, राष्ट्रीय उद्यान, वो कस्तूरी मृग एवं हंगुल के लिए जाना जाता है। उन्नीस सौ सत्तर में यह अधिनियम लाया गया था। इसके बाद प्रोजेक्ट शेर यानी project tiger जिसे कहते हैं, वे उन्नीस सौ बहत्तर में लाया गया, लेकिन ये तिहत्तर में लागू हुआ। प्रोजेक्ट शेर, शेरों के लिए उन्नीस सौ बहत्तर में और टाइगर, project tiger उन्नीस सौ तिहत्तर में। दोनों में क्या अंतर है? शेर, टाइगर, शेरों के लिए उन्नीस सौ बहत्तर और टाइगर के लिए उन्नीस सौ तिहत्तर। इसके बाद प्रोजेक्ट घड़ियाल उन्नीस सौ चौहत्तर, घड़ियालों के लिए जो चंबल नदी है उसमें घड़ियाल पाए जाते हैं, उनके लिए एक अधिनियम आया था उन्नीस सौ चौहत्तर।
इसके बाद घड़ियाल प्रजनन परियोजना, घड़ियाल प्रजनन परियोजना 1975 में लाई गई। कब? घड़ियाल परियोजना प्रजनन, घड़ियाल प्रजनन परियोजना कब लाई गई? 1975 में। इसके बाद प्रोजेक्ट मगरमच्छ, मगरमच्छों के लिए कब लाया गया अधिनियम? 1975 में। 1975 में भी एक मगरमच्छों के लिए अधिनियम लाया गया। इसके बाद ऑलिव रिडले, जो समुद्री कछुआ होती हैं उनके संरक्षण के लिए ऑलिव रिडले जो कछुआ की प्रजाति है उनके लिए एक संरक्षण लाया गया था 1975 में, 1975 में। इसके बाद प्रोजेक्ट गेंडा, कौन सा प्रोजेक्ट गेंडा 1987 में लाया गया। प्रोजेक्ट गेंडा उन्नीस सौ सतासी, गेंडों की, गेंडा के लिए एक राष्ट्रीय उद्यान है असम में, काजीरंगा नेशनल पार्क, जिसमें गेंडा का संरक्षण किया जाता है। गेंडा का संरक्षण किया जाता है काजीरंगा नेशनल पार्क असम में। और प्रोजेक्ट गेंडा के लिए एक अधिनियम आया था उन्नीस सौ सतासी में, nineteen eighty six, nineteen eighty seven में। इसके बाद प्रोजेक्ट हिम चीता, चीता के लिए प्रोजेक्ट हिम चीता के लिए उन्नीस सौ सतासी, नाइनटीन एट्टी सेवन में लाया गया था प्रोजेक्ट हिम चीता के लिए। इसके बाद प्रोजेक्ट हाथी, हाथी के लिए ये परियोजना लाई गई। हाथी परियोजना कब? हाथी परियोजना उन्नीस सौ बानवे, हाथी परियोजना कब? 1992 में हाथी परियोजना आई थी। इसके बाद प्रोजेक्ट लाल पांडा, लाल पांडा परियोजना उन्नीस सौ छियानवे में लाई गई। कब? उन्नीस सौ छियानवे में लाल पांडा। लाल पांडा चीन का एक पशु है। लाल पांडा के लिए स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है लाल पांडा के लिए। गिद्ध संरक्षण, गिद्ध संरक्षण 2006, गिद्धों की कमी के लिए सर्वाधिक जिम्मेदार है पशुओं को दी जाने वाली, पशुओं को दी जाने वाली डाइक्लोफेनिक, डाइक्लोफेनिक दवा जो पशुओं के दर्द के लिए होती थी, इससे गिद्ध की किडनी यानी गुर्दा उनका और यानी लीवर उनकी, गिद्ध संरक्षण 2006 इसीलिए लाया गया कि उनकी लीवर पर इफेक्ट पड़ने लगा और डाइक्लोफेनिक दवा इसके लिए जिम्मेदार है, जिससे उनकी मौतें होती गईं और जनसंख्या में कमी आती गई गिद्धों के संरक्षण के लिए। तो एक गिद्धों के संरक्षण के लिए कानून बनाया गया था उन 2006 में। इसके बाद सेब योजना गिद्ध से संबंधित सम 2011 में, सेब योजना गिद्ध से संबंधित 2006 में, 2011 में लाई गई एक योजना जिसका नाम था सेब योजना। प्रोजेक्ट हिम तेंदुआ, तेंदुआ के लिए 2009 में प्रोजेक्ट हिम तेंदुआ 2009 में एक लाया गया था। उसके बाद एगमार्क 1937 में, इको मार्क 1991 में। एगमार्क का संबंध गुणवत्ता से होता है। किससे होता है? गुणवत्ता से। तो आज की ये कुछ परियोजनाएं थीं और कुछ अधिनियम थे, तो इन सभी को हमने इस क्लास में कराया है। जो CTET एग्जाम में पर्यावरण का जो पोर्शन पूछा जाता है उसमें ये प्रश्न आते हैं और पूछे भी जाते हैं, अनेकों बार ये पूछे गए हैं, प्रीवियस ईयर में भी पूछे गए हैं, तो इसलिए ये बहुत महत्वपूर्ण है परीक्षा के एग्जाम की दृष्टि से। अगली क्लास में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए सभी लोगों को नमस्कार मेरी ओर से सभी बहनों भाइयों को।